Hello, good morning viewers, welcome to back our channel. आप सब कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और हमेशा ही ऐसे खुश रहिए। आज का यूजफुल वीडियो बहुत ही कमाल का है, अमेजिंग सा हैक मैं आज आपको बताने वाली हूँ जो आज से पहले आपने नहीं देखे होंगे। वीडियो अच्छा लगता है आपको तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसे यूजफुल वीडियो मैं आपके लिए बनाती रहती हूँ। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज का यूजफुल वीडियो। पहला यूजफुल टिप बहुत ही इंटरेस्टिंग है जो हर गृहिणी के काम आता है। घर में हम काम तो डेली ही करते हैं, पर कुछ काम ऐसे होते हैं जो हम प्लान नहीं कर रहे होते हैं फिर भी वो हो जाते हैं। जैसे कि देखिए, यहाँ कुकर पे मैं चावल बना रही हूँ और चावल में पानी ज्यादा होने की वजह से क्या होता है, चावल का जो लिक्विड है ये बाहर निकल के आ जाता है। अब इसे क्लीन कैसे करें, तो इसको साफ करने का मैं एक बहुत आसान सा तरीका आपको बताने वाली हूँ। स्पेशल विंटर सीजन में आप इस हैक को जरूर अप्लाई करें। कभी भी डायरेक्ट कपड़े को यूज ना करें, इससे जो कपड़ा होता है वो खराब हो जाता है। ऊपर से ठंड के सीजन में हमें इसे क्लीन भी करना होता है, तो कोशिश कीजिएगा कपड़े का यूज आपने नहीं करना है। आपके पास टिश्यू पेपर हो, न्यूज़ पेपर हो या कोई सा भी नॉर्मल पेपर है, आप उसका यूज कर सकते हैं। बस इस पेपर को लेना है आपने, इस तरीके से कट कर लीजिए और इस लिक्विड के ऊपर डाल दीजिए। ये दाल के ऊपर भी आप कर सकते हैं। कोई भी लिक्विड खाना जो कि गैस स्टैंड पे गिर जाता है, किचन काउंटर पे गिर जाता है, जिसे क्लीन आप कपड़े से ही करते हैं तो ना कीजिए, आप इस तरीके से पेपर का यूज कीजिए। पांच मिनट के लिए किचन काउंटर पे आप इसे छोड़ दीजिए। जितना भी लिक्विड होगा ये पेपर अपने अंदर ले लेगा। इसका सबसे बड़ा फायदा ये है कि इससे आपके दूसरे कपड़े बिल्कुल गंदे नहीं होने वाले हैं जो भी आप किचन में यूज करते हैं, स्पेशल जो किचन डस्टर होते हैं। ऐसे वाइप करेंगे और आप देखेंगे जितना भी चिपचिपापन है ना वो अच्छे से क्लीन हो जाता है। ये बहुत ही यूजफुल हैक है, तो विंटर सीजन में आप इस हैक का यूज कर सकते हो और ठंड से भी आप बच सकते हो। आप देखेंगे हल्का सा कपड़ा आप इस पे वाइप करेंगे और ये किचन काउंटर आपका कुछ ही सेकंड में क्लीन हो जाएगा। है ना कमाल का हैक। तो इस विंटर सीजन इस हैक को जरूर यूज कीजिएगा, आपके काम आसान हो जाएंगे। चलिए देख लेते हैं आज का अगला यूजफुल हैक। अगला यूजफुल हैक भी मेरा बहुत ज्यादा काम आने वाला है। जब भी हम किचन में चावल बनाते हैं तो आपने देखा होगा कभी कभार ना ये चावल बेस में या इसकी जो निचला वाला स्तर होता है वहां पे जल जाते हैं, जिसकी वजह से इसमें से एक जली जली स्मेल आती है। इसे कैसे हम खत्म करें, तो आप यूज कर सकते हैं कटे हुए प्याज का। अपने प्याज इस तरीके से कट कर लेना है। मैंने यहाँ एक बड़ा प्याज लिया है और इस तरीके से कट करने के बाद चावल के अंदर आपने इसे डाल देना है। ये काम आपने गर्मा गर्म चावल पे ही करना है। जैसे इसका सीटी का हवा निकल जाता है डायरेक्ट, उसके बाद में आपने ये प्याज इसके अंदर डाल देना है। इसके बाद में वापस से आपने ढक्कन लगा देना है। रूम टेम्परेचर पे आने तक कुकर को टच नहीं करना है। आपके यहाँ गरम गरम ही चावल खाया जाता है तो लगभग पांच मिनट के लिए आप बस ऐसे ही इसे छोड़ दीजिए। इसके बाद में आप कुकर को खोलेंगे, आप देखेंगे जितनी भी जली हुई स्मेल है वो कुकर में से खत्म हो जाती है। आप इन चावल को खा सकते हैं, किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। ये प्याज को आप अगली Recipe में भी यूज कर सकते हैं। अगला यूजफुल हैक भी बहुत ज्यादा आपके काम आने वाला है। इस तरह के चार्जर ना हमारे घर में जरूर होते हैं, कभी कभार ये एक्स्ट्रा होते हैं तो हम इसका यूज नहीं करते, पर आप इसका बहुत अच्छे से यूज ले सकते हैं एज अ मोबाइल होल्डर की तरह। तो देखिए मोबाइल पे हम लोग बहुत सारी चीजें देखते हैं, स्पेशल हम गृहिणी है तो किचन में बहुत सारी Recipe वीडियोस देखती रहती है स्पेशल यूट्यूब पे। तो आप ना इस तरीके से मोबाइल के चार्जर को होल्डर की तरह यूज कर सकते हैं। बहुत ही आसान ट्रिक है, स्पेशल कोई होल्डर खरीदने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी।
बहुत ही आसान सा हैक है, इसे आप एक बार जरूर करके देखिएगा। आपको अच्छा लगता है इससे लाइफ टाइम आप अपना सकते हैं और बेकार पड़े चार्जर का भी आप बहुत अच्छे से यूज ले सकते हैं। चलिए देख लेते हैं आज का अगला यूजफुल हैक। ये हैक भी आपको बहुत ज्यादा पसंद आने वाला है। तो यहाँ पर देखिए मेरे पास छोटे छोटे से बर्तन है, आपके पास इस तरह के हो तो आप इसका यूज कर सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप डायरेक्टली इसे पेन में भी ट्राई कर सकते हैं। तो आप फ्राइंग पेन का भी आप यूज कर सकते हैं, इस तरीके का कोई छोटा कढ़ाई है उसका भी आप यूज कर सकते हैं। तो मेरे पास ये छोटा सा बर्तन है, मैं इसी में आपको ये करके दिखा रही हूँ। तो मैंने इस तरीके से इसको यूज किया है ताकि मुझे वापस निकालने में हाथों में किसी तरह की कोई तकलीफ ना हो। ये छोटा सा एक टंगन है, मैंने यहाँ पर लिए हैं दो कैंडल और हम इनको ना इस तरीके से छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे। अब इन कैंडल को हम मेल्ट करेंगे। आप डायरेक्ट अगर इसे गैस पे मेल्ट करने जाते हैं तो आपने देखा है ये बहुत जल्दी से जल जाती है। तो आप हमेशा ना इस तरीके से कोई बाउल ले लीजिए या कोई भी ऐसा छोटा कंटेनर जिसे आप पानी के ऊपर डिप कर सकते हैं, उसके ऊपर ही आप हमेशा कैंडल को मेल्ट करें। इससे कैंडल अच्छे से मेल्ट हो जाएगी और ये बिल्कुल भी जलती नहीं है। तो यहाँ पर मैंने इस टंगन का यूज किया है ताकि जब मैं इसे उठाऊं तो मेरे हाथों को किसी तरह की कोई प्रॉब्लम ना हो। तो आप इस तरह का बर्तन यूज करते हुए अच्छे से पहले इस कैंडल को मेल्ट कर लेना है। ये ट्रिक बहुत ही यूजफुल है, तो इस ट्रिक को आप बिना स्किप करे हुए देखिएगा। तो यहाँ पर कैंडल अच्छे से मेल्ट हो चुका है। इसके बाद में जितने भी इसके धागे हैं ये आपने निकाल लेना है। कैंडल अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। उसके बाद में हम यहाँ पर कुछ चीजें और ऐड करेंगे। तो कैंडल मेल्ट होने के बाद में आपने इसके धागे इसमें से निकाल लेना है। जितना भी कैंडल आप मेल्ट कर रहे हैं उतना ही आपने यहाँ पे सरसों का तेल लेना है। सरसों का तेल होता है वो अच्छे से क्रैक को हील करता है, तो आप यहाँ पे सरसों का ही तेल यूज कीजिएगा। अगर आप नहीं यूज करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे नारियल का तेल भी यूज कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिया है सरसों का तेल, क्योंकि कैंडल मेल्ट होने के बाद भी वापस सेट हो जाएगी। तो आप सरसों का तेल ऐड करेंगे तो ये फिर से मेल्ट नहीं होगा। थर्ड इंग्रेडिएंट जो हमें यूज करना है वो है एलोवेरा। तो मेरे पास फ्रेश वाला एलोवेरा है, मैं इसका यूज कर रही हूँ। अगर आप दूसरा कोई तरीके का एलोवेरा यूज करते हैं, एलोवेरा जेल है आपके पास, तो आप उसका डेफिनेटली यहाँ पे यूज कर सकते हैं। यहाँ पर मेरा एक और ट्रिक है, अगर आपको एलोवेरा जेल निकालने में प्रॉब्लम होती है इस तरीके से, तो आप ना कॉन्क का यूज कर सकते हैं। इस तरीके से हल्के से रब करेंगे ना तो बहुत अच्छे से इसके अंदर से जितना भी लिक्विड है वो आसानी से बाहर आ जाता है और आपको कुछ और यूज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। डायरेक्ट इसे मिक्सर में ना पीसे, इस तरीके से ही आप निकालें। इसकी जो न्यूट्रिशन वैल्यू होती है वो खत्म हो जाती है मिक्सर में, तो आप कॉन्क से निकालेंगे बहुत आसानी से निकल जाएगी। यहाँ पर हम दो चम्मच इतना एलोवेरा जेल इसके अंदर ऐड करेंगे। बहुत अच्छे से हमें इसे मिक्स वेल करना है, अच्छे से ये मिक्स हो जाएगा। इसके बाद में आप इसका यूज कर सकते हैं अपने पैरों की एड़ियों को हील करने के लिए। यानी कि जैसे ही विंटर सीजन आता है हर किसी की प्रॉब्लम होती है कि एड़ियां बहुत ज्यादा फटती है, हाथ पैर होते हैं जो बहुत ज्यादा रफ हो जाते हैं। अगर आप बाहर से कोई खर्चा नहीं करना चाहते हैं तो इस रेमेडी का आप यूज कर सकते हैं। इतनी ही रेमेडी लगभग आपको पंद्रह दिन चलने वाली है। थोड़ा थोड़ा ही आप अप्लाई कीजिएगा, दो ही दिन में आपको रिजल्ट दिख जाएगा। इसे यूज करने के बाद में पैरों में सॉक्स जरूर पहने, बहुत अच्छा सा रिजल्ट आपको मिलेगा। इस तरीके से आप अगर फिर से इसको मेल्ट करना चाहते हैं तो इस कंटेनर में मेल्ट भी कर सकते हैं, है ना कमाल का हैक। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं आज के अगले यूजफुल हैक के लिए।
कॉन्ग का यूज हमारे डेली लाइफ में हम बहुत ज्यादा करते हैं, पर कभी कभार क्या होता है ना, कॉन्ग हमारे सिर में चुभने लग जाते हैं। तो इसके लिए मैं एक कमाल का हैक आपको बता रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए मेरे पास तीन कॉन्ग है, जिसमें से दो कॉन्ग बढ़िया है, किसी तरीके से इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। पर ये वाला जो कॉन्ग है ना, इसमें प्रॉब्लम है, ये बहुत ज्यादा चुभता है। तो बहुत सारे ट्रिक मैंने इससे पहले भी आपके साथ शेयर करे हैं कि आप इसे गर्म तवे पे लगा दीजिए या प्रेस पे लगा दीजिए। उसके बाद भी अगर आप ये हैक नहीं यूज करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप नेल कटर वाला हैक भी यूज कर सकते हैं। नेल कटर से जैसे हम नाखून की रबिंग करते हैं, सिमिलर वैसे ही आपने कॉन्ग की भी रबिंग करनी है। आपने करना कुछ नहीं है, जो भी दांत इसका चुभता है सिर में, बच्चों के साथ अक्सर ये दिक्कत होती है, बच्चा कॉन्ग करना नहीं पसंद करता है क्योंकि वो बोल नहीं पाता है, ये कॉन्ग उनके सिर में चुभते हैं। तो आपके घर में भी इसी तरह का कोई कॉन्ग है तो आप इस तरीके से नेल कटर की मदद से हल्के हल्के आप इसके ऊपर रबिंग करेंगे तो आप देखेंगे इसकी जो धार है वो कम हो जाएगी और इस कॉन्ग का आप फिर से यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर दो जो इसके दांत है वो थोड़े छोटे हैं, बाकी जो है वो सेम साइज के है। तो यही जब भी हम कॉन्ग करते हैं हमारे सिर में चुभते हैं। तो आप इस तरीके से घर बैठे हुए इन कॉन्ग को ठीक कर सकते हैं। बिल्कुल ही फ्री का जुगाड़ू आइडिया है, इसे जरूर यूज करके देखिएगा, इससे आपके पैसों की बचत होगी, फिर से आप कॉन्ग खरीदने से बच सकते हैं। चलिए देख लेते हैं आज का अगला यूजफुल हैक। आप भी ड्राइंग करते हैं तो इस तरह के इरेजर का जरूर यूज करते होंगे। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो वो भी इस तरह के इरेजर का यूज करते होंगे। जब हम इसे लॉन्ग टाइम यूज करते हैं तो आपने देखा होगा ये काफी ज्यादा गंदे हो जाते हैं और हम इसको बदल देते हैं। आप बदलने से पहले ये वाले ट्रिक को, हैक को यूज करके देखिएगा, इससे जो आपके रबर है वो अच्छे से क्लीन हो जाएंगे, यानी जो इरेजर है ये अच्छे से क्लीन हो जाएंगे। तो आपने लेना है सरसों का तेल, आप कोई सा भी तेल ले सकते हैं, पर सरसों के तेल से ना बहुत अच्छे से Cleaning हो जाती है। अच्छे से उसके ऊपर कोटिंग कर देना है। इसके बाद में एक डस्टर लीजिए और अच्छे से हल्के हल्के से आप रब करेंगे, आप देखेंगे इसके ऊपर जितना भी कालापन है जो पेंसिल की वजह से आ जाता है वो बढ़िया से क्लीन हो जाएगा। बच्चे छोटे हैं तो वो इस तरह के इरेजर का बिल्कुल यूज नहीं करते हैं, तो आप ना इस तरीके से क्लीन करके बच्चों को फिर से ये रबड़ दे सकते हैं और अगेन अगेन आप ये ट्रिक को यूज कर सकते हैं। इस रबड़ को वो बहुत लॉन्ग टाइम तक यूज करेंगे। तो ये ट्रिक बहुत ही कमाल का है, घर में छोटा बच्चा है तो जरूर कीजिएगा। अगर आपके रिलेटिव में या आप इस ट्रिक को पसंद करते हैं तो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। देखिए कमाल का हैक है, अच्छे से क्लीन हो गए हैं रबड़, तो आप ना एक बार रबड़ चेंज करने से पहले इस ट्रिक को यूज करके देखिएगा। चलिए देख लेते हैं आज का बहुत ही कमाल का हैक जो हर गृहिणी को बहुत ज्यादा पसंद आने वाला है। अदरक हर खाने का जान होता है, पर ये अदरक जब हम खुले में रखते हैं तो आपने देखा होगा ये बहुत जल्दी ना सूख जाते हैं, इसका जो मॉइस्चर है वो खत्म हो जाता है। अगर आप इसे फ्रिज में भी रखते हैं तो आपने देखा होगा कि बहुत जल्दी से सख्त हो जाता है, जिसकी वजह से ये काम में नहीं आता है। अगर आपके घर में भी ज्यादा क्वांटिटी में अदरक आ रहा है तो ये वाले हैक को आप यूज कर सकते हैं। तो आपने यहाँ पे लेनी है रेत। हम यहाँ रेत का यूज करते हुए बिल्कुल अदरक को वैसा ही रखेंगे जैसा कि हम इसे मार्केट से लेके आते हैं। आपने यहाँ पे थोड़ी सी रेत लेनी है और अच्छे से ना इसको कवर करना है, यानी जितना भी अदरक आपके पास है उसको बढ़िया से अच्छे से कवर कर लेना है। इससे आपका अदरक अगले छह महीने बाद भी बिल्कुल वैसा ही मिलेगा जैसा कि आप लेकर आए हैं। तो जब भी अदरक बहुत ज्यादा महंगा हो जाता है ना तो आप एक साथ बहुत सारा अदरक ला सकते हैं जितना भी आप लाना चाहते हैं, और इसे आप फ्रिज के बाहर भी इस तरीके से लॉन्ग टाइम के लिए स्टोर कर सकते हैं। अब इस ट्रिक से जुड़ा हुआ एक सवाल आपके दिमाग में जरूर होगा कि रेत रखने की वजह से कहीं ये अदरक खराब तो नहीं हो जाता? तो जी नहीं, अदरक बिल्कुल खराब नहीं होता है, क्योंकि अदरक जो होता है वो मिट्टी के अंदर, जमीन के अंदर ही लगता है। तो जब भी हम अदरक को यूज करते हैं तो आपने देखा होगा हम बड़े से इसे अच्छे क्लीन करते हैं।
अगर आप इसमें रेत में रखते हैं तो इसका सबसे अच्छा फायदा मैं आपको बताने वाली हूँ। तो देखिए यहाँ अदरक मैं आपको निकाल के दिखा रही हूँ। एक बाउल में मैंने पानी लिया है, इसके बाद में मैं इसे अच्छे से हाथों से बस हल्का सा मल रही हूँ और आप देख सकते हैं इसका जितना भी कवर है वो बहुत इजी तरीके से बाहर निकल के आ गया है। ये सबसे इसका कमाल है कि आपको किसी भी तरीके से कुछ भी पिलर वगैरह का यूज करने की जरूरत नहीं है, ना फॉक यूज करने की जरूरत है, ना ही किसी नाइफ यूज करने की जरूरत है। इसका जो छिलका है कुछ सेकंड्स में बाहर आ जाता है। तो इस ट्रिकों को आप जरूर यूज कीजिएगा, आपकी लाइफ टाइम ये काम आएंगे और आपके बहुत सारे छोटे बड़े कामों को आसान बनाएंगे। चलिए मिलते हैं अगली ऐसी यूजफुल वीडियो में जो आपके घर और किचन की लाइफ को आसान बनाए। तब तक अपना ध्यान रखिएगा। देखने के लिए आपका बहुत सारा धन्यवाद।